अगर आप लोग का कोई आप है या आप लोग सोर्च रहे हैं एक नया अप प्लेस्टोर पर रिलीस करने के लिए तो यह वाला वीडियो आप लोग लिए है हाई गाइस मेरा नाम है कृपेश अडवानी और मैं एक बड़िंग टेक अंट्रप्रेनर हूँ जो हमारा आज को टॉपिक है वो है नए पॉलिसी के चेंज़ेस के उपर न्यू पॉलिसी जो अभी आई है गूगल ने जो एट ऑक्टोबर को रिलीस करी है उसके उपर आज हम लोग बात करेंगे अजाय से गूगल अपनी पॉलिसी को धीरे-दीरे स्ट्रिक्ट करते जा रहा है और उसी के चलते इनोंने नहीं अपनी पॉलिसी दिकाल दी है रिलेटेटेट टू मैलशियस बहेवियर और यूजर डेटा को लेकर के परमिशन को लेकर के तो आज हम लोग इसी पॉलिसी के ओपर बात करेंगे और विदाउट एनी फ़दर अड्यू लेट्स गेट सार्टे यह है वो एमेल जो बहुत सारे डेवलपर को आया है और गूगल प्ले ने कुछ पॉलिसी में चेंजेस करेंगे तो आज हम ब्रीफली जाएंगे इन पॉलिसी में क्या क्या चेंजेस करेंगे और हमें क्या क्या चेंजेस करने चाहिए ताकि हमारे आपको सस्पेंट नहीं किया जाए तो विदाउट एनी फॉर्दर अड्यू लेट्स गेट सार्टेट जो पहला पॉइंट है विदाउट अब इसके लिए में पहले भी मैंने वीडियो में में चेंजेस किया है कि अगर आपके आप में मैलिशेस बिहवियर है फॉर एक्जामपल अगर आपका आप डेटा को स्टील कर रहा है इसके बारे में यूजर को पता नहीं है तो वह चीज मैलिशेस बिहवियर में आजाता है फॉर एक्जामपल अगर मैं इमेल भीज रहा हूं मैसेज भीज रहा हूं फोन कॉल कर रहा हूं बाक्राउंड में कोई भी सर्विस चला रहा हूं जिसका मैने नोटिफिकेशन नहीं दिया है उपर को और यूजर को पता नहीं है बिसिकली आपको जो भी फंक्शनालिटी करने है जो भी परमेशिन यूज करने है जो भी सर्विस यूज करने है उसका पहले आपको बताना पड़ेगा second policy जो इन्होंने बताई है वो है design for families के उपर कि अगर आपका app जो ऐसा है जो under 13 के users को serve कर रहा है जो primary जो children के लिए बनाया गया है तो फिर आपको वो चीज बतानी पड़ेगा अपने आप में mention करना पड़ेगा और वो सारी policies भी follow करनी पड़ेगा आप तभी ऐसा कर सकते हैं कि अगर आपका app actual में 13 below की age वालो के लिए है अगर आप लोग उसको misrepresent करेंगे या अगर आप लोग कहेंगे कि हाँ मेरा app family के लिए suitable है बट under 13 के लोग उसे नहीं देख सकते तो फिर वो misrepresentation में आ जाएगा और रिमूवल या आपका app को suspend किया जा सकता है तो आइ रेकमेंड कि अपने आप को कभी ऐसा मत शो करो क्योंकि इसमें काफी सारी policies आ जाती है कोपा में आपको यह सारी policies कोपा की follow करने पड़ेगी अगर आपको under 13 डालना है तो थर्ड जो है यह important policy है यह भी malicious behavior से ही related है बट यह अलग से important policy है बहुत ही important policy है इसमें user data permission के बारे में इनोंने कुछ नई policies निकाली है अगर आप user data को use कर रहे है तो अपको बताना पड़ेगा कि आप कौन-कौन से information कलेक करें उसको कहां-कहां use कर रहे हैं कैसे कैसे उसको and disclose कर रहे हैं कहां पर का marketing में उस कर रहे हैं आप उसे कैसे उस कर रहे हैं उस information को वो चीज़ आपको अपनी privacy policy में बतानी पड़ेगी सो अभी आपको पता होगा शायद से बहुत सारे लोगों प्राइवेसी पॉलिसी के मेल भी आ रहे हैं वो इसी पॉलिसी की वज़े सी है आपको अपना user data बताना पड़ेगा कि आप कौन से information कर रहे हैं और उसका use कैसे कर रहे हैं सो GDPR से related है थोड़ा बहुत एक और जो इसमें important policy है वो है permissions की policy permission policy is कि जैसे आगर आप कोई भी important call log कोई भी important permission को जूश कर रहे हैं जैसे call या फिर SMS वाली चीज़े तो आपको वो चीज मेंशन करने पड़ेगी कि क्यों यूज कर रहे हैं आप लोग किसले यूज कर रहे हैं आपको लेमान टम्स में अपने user को information समझाने पड़ेगी क्यों आपको चाहिए वो बहुत easy language में होना चाहिए और वेग नहीं होना चाहिए उसकी language को और अगर आप लोग वो information किसी और purpose ले यूज करते हैं जैसे आपने permission मांगी कि मैं को call चाहिए call history चाहिए आपकी phone book के लिए कि मैं आपका phone book app बना रहा हूँ मैं को उसके लिए call history चाहिए बट देन आप उस phone book से information extract करके अपने database में भी save करते हैं तो अगर आप लोग ये चीज़ कर रहे हैं तो आपने इसके लिए actual permission नहीं मांगी थी तो अब आपको इसके लिए या फिर अलग से permission लेनी पड़ेगी या फिर आप अगर आप ऐसा करते हैं अगर आप वो अली यह मतलब है कि अब जो Google कर रहा है वो यह है कि अब वो धीरे-दीरे strict होते जा रहा है तो अगर आपके low quality apps हो या अगर आपके apps में ज्यादा problems हो या आड ज्यादा show हो रहे हूं कुछ भी हो तो वो आपके app को remove कर सकता है so enforcement policy में यह है कि वो धीरे-दीर अपनी policy को strong करता जा रहे हैं so it's just a sign कि आप अपने apps को अच्छी quality का बनाए and spam नहीं करें play store को so यही था brief में कि क्या-क्या था in policies में and I think it's a good move था कि play store से जो spamming वाले apps हो हड़े है low quality apps हो हड़े है था कि जो actual में जो work कर रहे हैं जो actual में जो developers हैं उनके apps को promote की करना आसानी है welcome back guys I hope आप लोगो कुछ value gain करने को मिली हो इस video से and अगर कुछ मिला हो तो thumbs up जरूर दे जीजेगा so that will be all for this one until next time goodbye and keep learning